जम्मू के चरद्धा कैम्प के पास सुबल करीब सबा चार बजे CISF के पंदरह जवानों को ड्यूटी पर ले जा रही बस पर आतनकियों ने हमला किया, जिसमें CISF के एक ऐसी की मौत हो गई और दो अन्य घायल हो गए हैं. उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितिनात के द्वनी विस्तारक यंत्रों के उच्छित इस्तिमाल के निर्देश के बाद सामप्रदाएक सोहार का एक अनुकर्णी ये उदाहरन प्रस्तुत करते हुए श्री कृष्ण जन्मभूमी से लाउटस्पीकर हटा लिय गया बही गुरकनात मंदर पर इसर के लाउटस्पीकर की आवाज भी धीमी कर दी गई है युक्रेन और रूस के बीच जंग जारी है इस बीच पश्चिमी देशों से आर्थिक प्रतिबंधों का सामना कर रहे रूस ने अब पलतवार किया है मॉस्को की तरफ से अमेरिकी उप्राष्ट्रपती कमला हैरिस और फेसिक बुक के फाउंडर माप जुकबग समेत 39 अमेरिकी और 61 कनाडाय लोगों की एंट्री पर रोक लगा दी है दो दिवसिय भारत दोरे पर आये ब्रिटिश पीम बोरिस जांसन का आज दूसरा दिन है आज जांसन पीम मोदी से वार प्रनालियों के अधिग्रहन और उनके उत्पादन को सुगम बनाने के लिए रक्षाव करनों की खरीद प्रक्रिया की एक श्रेनी है देश भर में आतनकियों और उनके समर्थकों का डाटाबेस तैयार हो रहा है इसके साथ ही मादक पदार्थों वह थियारों की तसक्री साम भी चल रहा है राजस्थान रॉयल्स का सामना आईपील के मैच में आज दिल्ली कैपिटल्स से होगा यह मैच मुंबई के वानखेडी स्टेडियम में शाम को होगा पॉइंट टेबल में राजस्थान की टीम तीसरे तो दिल्ली छठी स्थान पर है आर आर ने टूर्ना रुपय हो गई है वही 24 कैरेक सोने में 160 रुपय प्रती 10 ग्राम की तेजी देखी गई है जिसके बाद इसकी कीमत तिरपन 1780 रुपय हो गई है जबकि चांदी की कीमत में 300 रुपय की गिरावट आए है जिसके बाद प्रती 1 किलोग्राम चांदी की कीमत 6100 रुपय हो गई ह सप्ता के आखिरी कारुबारी दिन शेयर बजार गिरावत के साथ खुला है इससे पहले लगातार तीन दिनों से शेयर बजार में मजबूती देखने को मिल रही थी लेकिन आज तीन दिनों की तेजी पर ब्रेक लग गया है